हेलो दोस्तों, welcome to Abhipedia powered by Abhimanyu IAS Chandigarh. दोस्तों, STATE CIVIL SERVICES की अगर हम बात करें तो STATE CIVIL SERVICES का एग्जाम हर स्टेट के द्वारा, हर स्टेट अपने अपने लेवल पे अपना CIVIL SERVICES का रिक्रूटमेंट करता है, अपने STATE CIVIL SERVICES का रिक्रूटमेंट करता है, जिसके लिए हर स्टेट में पब्लिक सर्विस कमीशन बनाए गए हैं। हर स्टेट में पब्लिक सर्विस कमीशन बनाए गए हैं। सबसे पहले मद्रास के अंदर under the Madras legislature act 1929 के अंदर मद्रास के अंदर सबसे पहला जो पब्लिक सर्विस कमीशन था वो बनाया गया था। उसके बाद गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935, जिसके द्वारा भारत के हर राज्य के अंदर, हर राज्य के अंदर अपना एक पब्लिक सर्विस कमीशन बनाया गया, जो कि यहाँ पे CIVIL SERVICES अधिकारियों की, STATE CIVIL SERVICES अधिकारियों की रिक्रूटमेंट करने का काम करता है। स्टेट के अंदर group A, group B officers की रिक्रूटमेंट करने का काम करता है। तो Abhimanyu IAS Chandigarh, Abhimanyu IAS Chandigarh यहां पर पिछले 22 सालों से, पिछले 22 सालों से CIVIL SERVICES की और STATE CIVIL SERVICES की तैयारी करवा रहा है और 1500 से ज्यादा सिलेक्शन दे चुका है इन द UPSC और in the state civil services examination. चाहे वो किसी भी स्टेट की बात करें तो भारत ने, भारत के अंदर बहुत सारे राज्यों में हमने टॉप रैंकर्स भी प्रोड्यूस किए हैं। चाहे फर्स्ट रैंक की बात करूं, सेकंड रैंक की बात करूं, तो टॉप रैंकर्स भी हमने प्रोड्यूस किए हैं। तो अभिमन्यु आईएएस आपके लिए लेके आया है STATE CIVIL SERVICES की प्रिपरेशन के लिए एक combined state civil services examination course, जिस कोर्स के चलते हुए आप, आप इधर नॉर्थ से लेके साउथ तक, नॉर्थ से लेके साउथ तक, ईस्ट से लेके वेस्ट तक, अगर आप किसी भी राज्य के STATE CIVIL SERVICES EXAM की प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो आपको ये जो हमारा कोर्स है ये डेफिनेटली हेल्प करने वाला है। इस कोर्स की सहायता से आप किसी भी स्टेट का पीसीएस क्रैक कर सकते हो। देखिए, भारत के किसी भी राज्य का कोई भी एस्पिरेंट जो CIVIL SERVICES के लिए प्रिपरेशन करता है वो किसी दूसरे राज्य का भी पीसीएस दे सकता है, किसी दूसरे राज्य का भी CIVIL SERVICES का एग्जाम दे सकता है। यानी कि अगर मैं बात करूं, आप कश्मीर से लेके तमिलनाडु तक और असम अरुणाचल प्रदेश से लेके गुजरात राजस्थान तक किसी भी राज्य का आप पीसीएस दे सकते हो। फर्क क्या होता है? फर्क होता है सिर्फ स्टेट की जीके का और थोड़ा बहुत पेपर पैटर्न का। तो स्टेट जीके की बात करूं तो आपको सिर्फ उस स्टेट का जीके ही कवर अप करना है एक्स्ट्रा में, और आपको कुछ भी एक्स्ट्रा पढ़ने की जरूरत नहीं होती है। तो आप किसी भी राज्य का CIVIL SERVICES का एग्जाम दे सकते हैं। तो अभिमन्यु आईएएस आपके लिए लेके आया एक combined state civil services examination course, जिसके लिए हमारे डेमो मॉड्यूल्स ऑनगोइंग है, आप डेमो ज्वाइन कर सकते हैं। कोर्स की बाकी इंफॉर्मेशन मैं आपको अंत में दूंगा। तो STATE CIVIL SERVICES की बात करते हुए आज मैं आपको एक स्टेट के CIVIL SERVICES EXAM के बारे में पूरी जानकारी दूंगा। वहां पर आपको क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रहता है, क्या एज लिमिट रहती है, क्या क्वालिफिकेशन का क्राइटेरिया है, क्या पोस्टें आती हैं और क्या सिलेक्शन प्रोसेस रहता है। तो आज हम बात करेंगे Uttar Pradesh civil services exam की। उत्तर प्रदेश की CIVIL SERVICES EXAM की अगर हम बात करेंगे जो कि Uttar Pradesh public service commission के द्वारा ऑर्गेनाइज करवाया जाता है। Uttar Pradesh public service commission के द्वारा ऑर्गेनाइज किया जाता है उत्तर प्रदेश CIVIL SERVICES का ये एग्जाम। तो सबसे पहले पब्लिक सर्विस कमीशन की अगर मैं बात करूं तो पब्लिक सर्विस कमीशन जैसे कि मैंने पहले ही बताया, मद्रास सर्विस कमीशन सबसे पहले बनाया गया था under the Madras legislature act of 1929। उसके बाद गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट आया था 1935 का, जिसके अंदर सात राज्यों में बनाए गए थे पब्लिक सर्विस कमीशन। और जो उत्तर प्रदेश का पब्लिक सर्विस कमीशन है वो भी इसी के तहत बनाया गया था, that is I can say United Provinces, United Provinces. उसके बाद बात करें तो भारत के हर राज्य के अंदर after the independence, after the independence Bharat के हर राज्य के अंदर ये पब्लिक सर्विस कमीशन बना दिया गया। उत्तर प्रदेश का पब्लिक सर्विस कमीशन जैसे कि मैंने पहले ही बताया कि पहले ही सेट कर दिया गया था, उन्नीस सौ सैंतीस में बनाया गया था, जिसका हेडक्वार्टर इलाहाबाद में, जिसको अब आज हम प्रयागराज बोलते हैं। तो आज इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? प्रयागराज के अंदर। उसके बाद इसका जो रेगुलेशन था that is regulated by the Uttar Pradesh public service commission regulation act of 1976, इसके तहत इसको रेगुलेट किया जाता है। आगे बात करेंगे, आगे बढ़ेंगे। अब कौन-कौन सी वैकेंसी आती है, अगर आप उत्तर प्रदेश पीसीएस का एग्जाम देते हैं तो क्या कहां पे आपका अपॉइंटमेंट हो सकता है। तो deputy collector, deputy superintendent of police, यहां पर block development officer, assistant regional transport officer, assistant commissioner commercial tax में, उसके बाद डिस्ट्रिक्ट कमांडेंट होमगार्ड्स में, ट्रेजरी ऑफिसर, अकाउंट्स ऑफिसर, उसके बाद cane inspector and the assistant sugar commissioner, superintendent jail. ठीक है, तो ये पोस्टें हैं जो कि यहां पर उत्तर प्रदेश पीसीएस के अंदर कवर अप होती है। You can see the post, आप और पोस्टें देख सकते हैं, देर आर सम पोस्ट। ये सारी के सारी जो वैकेंसीज हैं ये उत्तर प्रदेश पीसीएस के अंदर ही रिक्रूट की जाती हैं। ठीक है, बहुत सारी पोस्ट है जिनके लिए डिफरेंट डिफरेंट क्वालिफिकेशन का क्राइटेरिया रहता है, बहुत सारी पोस्ट ऐसी हैं। क्लियर। अब यहां पे आप देख सकते हैं कि क्वालिफिकेशन क्या रिक्वायर्ड होती है, क्वालिफिकेशन क्या रिक्वायर्ड होती है। देखिए हर साल नंबर ऑफ वैकेंसीज डिफरेंस होता है, तो डिफरेंट डिफरेंट लेवल पे वैकेंसीज आती हैं। जैसे यहाँ पर सब रजिस्ट्रार की वैकेंसीज आती हैं, जिसके लिए आपको लॉ किया होना चाहिए, जिसने एलएलबी किया हो वो यहाँ पे एलिजिबल है। उसके बाद डिस्ट्रिक्ट भाषिक शिक्षा अधिकारी, डिस्ट्रिक्ट बेसिक शिक्षा अधिकारी, associate IOS and other equivalent administrative post, district administrative officer, इसके लिए पोस्ट, पोस्ट ग्रेजुएशन का डिग्री आपके पास होना चाहिए किसी भी फील्ड में हो। उसके बाद डिस्ट्रिक्ट केन ऑफिसर आता है, एग्रीकल्चर में आपने किया होना चाहिए। डिस्ट्रिक्ट ऑडिट ऑफिसर आता है, कॉमर्स, कॉमर्स में आपका बैकग्राउंड होना चाहिए। उसके बाद असिस्टेंट कंट्रोलर लीगल मेजरमेंट आता है, डिग्री इन साइंस आपके पास होनी चाहिए with the physics. Assistant director of industries marketing और हैंडलूम का आता है, तो पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री आपके पास होनी चाहिए इन आर्ट, साइंस, कॉमर्स किसी भी फील्ड में। क्लियर। तो असिस्टेंट लेबर, लेबर कमिश्नर आता है, degree in arts with sociology और इकोनॉमिक्स एज अ सब्जेक्ट और commercial law. District programme officer आता है। तो ऐसे ही डिफरेंट डिफरेंट वैकेंसीज के लिए डिफरेंट डिफरेंट यहाँ पर क्वालिफिकेशन का क्राइटेरिया रखा गया है, यू कैन सी।
आप देख सकते हैं, ठीक है, जिस भी पोस्ट के लिए आप अप्लाई करेंगे आप देख सकते हैं, इस भी पोस्ट के लिए आपको देखना आप किसके लिए एलिजिबल हैं। बात यहाँ पे करते हैं नंबर ऑफ वैकेंसीज की। नंबर ऑफ वैकेंसीज की अगर मैं बात करूं तो 2019 में 300 वैकेंसीज आई थी, उसके बाद 2020 में थोड़ी वैकेंसी कम हुई 200 आई, बट 2021 में उससे भी ज्यादा वैकेंसी आई 400 वैकेंसीज। तो 2022 में भी इसका एग्जाम जो है वो डेफिनेटली आएगा, 2022 में भी आएगा, क्योंकि आप देख सकते हैं कि यूपीपीएस पीसीएस हर साल आता है, 19 में भी आया, 20 में भी आया, 21 में भी आया, क्योंकि यूपी में इसका जो प्रोसेस है वो बड़ा कंसिस्टेंट, कंसिस्टेंट वे से चलता है, तो हर साल ये कंडक्ट किया जाता है। 2022 में भी आएगा। तो 2022 के लिए अगर आप प्रिपेयर कर रहे हैं तो हम आपके लिए लेके आए हैं Combined Civil Services का course, combined state civil services का कोर्स, जिसके बारे में जानकारी मैं आपको आगे चल कर देता हूं फर्दर, एंड उसका लिंक नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। एज लिमिट क्या रिक्वायर्ड होती है, तो एज लिमिट यहाँ पे रहती है 21 वर्ष से 40 साल। 21 से 40 के बीच में अगर आप हो तो आप UPPCS के लिए अप्लाई कर सकते हैं, 21 से 40। आगे बढ़ेंगे, सिलेक्शन प्रोसेस की बात करेंगे तो तीन प्रोसेस रहते हैं। सबसे पहले प्रीलिम्स का एग्जाम होता है, फिर मेंस का एग्जाम होता है, फिर रहता है पर्सनालिटी टेस्ट या फिर इंटरव्यू जिसको हम बोलते हैं। तो सबसे पहले प्रीलिम्स होता है। प्रीलिम्स की अगर मैं बात करूं, प्रीलिम्स की बात करेंगे तो प्रीलिम्स में दो पेपर होते हैं। प्रीलिम्स में दो पेपर होते हैं, ठीक है, 200 200 नंबर के, 200 200 नंबर के होते हैं, 200 200 नंबर के दो पेपर होते हैं। सबसे पहले जीएस का पेपर होता है, जनरल स्टडीज का, जिसमें 200 नंबर का होगा, बट 150 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, 150 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और उसके बाद होगा आपका सी सेट का exam, civil services aptitude test, जो कि 200 नंबर का होगा, बट 100 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और दोनों पेपर्स को अटेम्प्ट करने के लिए आपको दो-दो घंटे का समय मिलेगा, दोनों पेपर्स के लिए आपको दो-दो घंटे का समय मिलेगा। जो आपका सी सेट का एग्जाम है ये सिर्फ क्वालिफाइंग नेचर में, आपको इसमें 33% नंबर लेने हैं, ठीक है। अगर आप इसमें 33% नंबर ले लेते हो, उसके बाद जीएस में आपने जितने मार्क्स लिए हैं उसके हिसाब से आपकी मेरिट बनेगी और आप मेंस दे पाओगे, आप मेंस दे पाओगे। हालांकि प्रीलिम्स के मार्क्स जो आपकी फाइनल सिलेक्शन में काउंट नहीं होते हैं। फाइनल सिलेक्शन में क्या काउंट होता है? फाइनल सिलेक्शन में काउंट होता है मेंस के मार्क्स और इंटरव्यू के आपके मार्क्स, आपके मार्क्स। क्लियर? तो जो पेपर 2 है उसमें आपको 33% लेना है, ये क्वालिफाइंग नेचर में है, ठीक है। और दोनों पेपर आपको देने जरूरी है, ऐसा नहीं है कि आप एक दे दोगे और आपका सिलेक्शन हो जाएगा, नहीं, आपको दोनों पेपर देना जरूरी रहेगा, तभी आपका जो रिजल्ट है वो चेक होगा। बट प्रीलिम्स में आप जितने भी नंबर लेते हो, प्रीलिम्स में चाहे दोनों पेपर्स में आपने जितने भी नंबर लिए, फाइनल सिलेक्शंस में काउंट नहीं होते, प्रीलिम्स के मार्क्स फाइनल्स में काउंट नहीं होते, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे हम बात करेंगे नेगेटिव मार्किंग की, ठीक है। तो नेगेटिव मार्किंग यहाँ पे रहता है वन बाय फोर्थ, और sorry one by third, one by third, zero point three three, zero point three three percent यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग रहता है, यानी कि एक नंबर का क्वेश्चन है तो 0.33 आपका नेगेटिव रहेगा, वन बाय थर्ड आपका नेगेटिव रहेगा, नेगेटिव मार्किंग आपका रहने वाला है।
अब मेंस की बात करें तो मेंस में आपके आठ पेपर होते हैं। मेंस में आपके रहेंगे आठ पेपर, आठ पेपर रहेंगे, टोटल 1500 नंबर का आपका मेंस रहता है, 1500 नंबर का। सबसे पहले जनरल हिंदी का पेपर होता है आपका 150 नंबर का, पेपर वन की अगर मैं बात करूं 150 नंबर का जनरल हिंदी का। उसके बाद ऐसे होता है आपका, ऐसे का एग्जाम होता है 150 नंबर का, ठीक है। यहाँ पर UPPCS की एक बात अलग ये है कि यहाँ पे इंग्लिश का पेपर नहीं होता है, ठीक है। जैसे आईएएस की अगर मैं बात करूँ तो उसमें इंग्लिश का पेपर होता है, तो यहाँ पे इंग्लिश का पेपर नहीं होता है, ठीक है। तो जनरल हिंदी 150 नंबर, ऐसे 150 नंबर। उसके बाद जीएस के चार पेपर होते हैं आपके, जनरल स्टडीज के चार पेपर, जीएस जनरल स्टडीज का first paper, second paper, third paper, fourth paper. हर पेपर दो सौ, दो सौ, दो सौ नंबर का होता है, दो सौ, दो सौ नंबर का होता है। ये छह पेपर हो गए। सातवां और आठवां पेपर आपका ऑप्शनल का होता है, आपको ऑप्शनल सब्जेक्ट एक चूज करना होता है, ठीक है। मैं बताऊंगा कौन कौन से ऑप्शन है आपके पास और उनमें से आपको एक ऑप्शनल चूज करना होता है, ठीक है। तो वो जो ऑप्शनल का एग्जाम आपका रहेगा उसके बारे में बात कर लेते हैं हम, ठीक है। तो ये आपके हो गए, आपने देखा 800 के ये हो गए, 200 200 नंबर के दो आपके ऑप्शनल हो गए, तो 400 वो हो गया, 400 वो हो गया, 400 और 800 1200 और 300 ये हो गया। टोटल 1500 नंबर का आपका होता है मेंस का एग्जाम। रिटर्न एग्जाम होता है मेंस का आपका रिटर्न एग्जाम 1500 नंबर का, ठीक है। 1500 नंबर का आपका रिटर्न एग्जाम रहता है। तो हर एग्जाम के लिए आपको तीन घंटे का समय मिलता है, हर एग्जाम के लिए आपको तीन घंटे का समय मिलता है और ऑप्शन में से आपको चूज कर लेना है एक अपना पेपर, ठीक है। तो मैं बताऊंगा आपके पास कौन कौन से ऑप्शन के ऑप्शन है। तो ये आपके पास ऑप्शन है जिनमें से आपको अपना ऑप्शनल सब्जेक्ट चूज कर लेना है, ठीक है। जो आपका फेवरेट सब्जेक्ट हो या फिर जो आपने पहले बैकग्राउंड में आपके बेसिक्स में पढ़ा हो, तो ऐसे ही किसी सब्जेक्ट को चूज करें तो वो ज्यादा बेटर रहता है, आपकी हेल्प करेगा। तो ऑप्शनल में यहाँ पे आपके पास दो पेपर होते हैं, बट आपको एक सब्जेक्ट चूज कर लेना है जिसके आपको दो पेपर देने हैं ऑप्शनल में। ऑप्शनल में तो टोटल 1500 नंबर का हमने क्या देखा, मेंस का एग्जाम होता है। जो एक जो कैंडिडेट्स इसको क्रैक करते हैं उसके बाद वो आगे बढ़ते हैं, ठीक है, उसके बाद वो आगे बढ़ते हैं। बट इसको क्रैक करने के लिए यहाँ पर एक मिनिमम जो मार्क्स है वो कैटेगरी यहाँ पे दे दी जाती है कि आपको कम से कम तो 40% नंबर लेके आने ही पड़ेंगे। अगर आप कम से कम 40% जनरल कैटेगरी वाले नहीं लेके आते हैं तो आप वहीं डिस्क्वालीफाई हो जाओगे। 40% नंबर एटलीस्ट आपको लेके ही आने हैं, चाहे प्रीलिम्स की बात करूं चाहे मेंस की बात करूं, हर पेपर में आपका 40 नंबर तो 40% तो आपको लेके आना पड़ेगा। क्लियर? 40 तो आपको लेके आना पड़ेगा। और अगर आप एस सी एस टी हो तो 35% तो कम से कम लेके आना पड़ेगा, इससे कम में आप क्वालिफाई नहीं कर सकते। इतना तो एटलीस्ट आपको लेके आना पड़ेगा, ठीक है, इतना एटलीस्ट आपको लेके आना पड़ेगा। उसके बाद इतना वाले जो है वो आगे बढ़ेंगे और सर, और जो आ, हमारा पब्लिक सर्विस कमीशन होगा यूपी का, ये एक मिनिमम कट ऑफ अनाउंस कर देगा। वो नंबर ऑफ वैकेंसीज पर डिपेंड करेगी और कितने लोगों ने पेपर दिया है उस पर डिपेंड करेगी कितने लोगों के नंबर 40% से ज्यादा आते हैं।
उसके बाद एक पर्सनालिटी टेस्ट होता है जिसको हम इंटरव्यू बोलते हैं। सौ नंबर का ये एग्जाम, सौ नंबर का पर्सनालिटी टेस्ट यहाँ पे रहता है। तो पंद्रह सौ नंबर का मेंस था, सौ नंबर का ये, टोटल सोलह सौ में आपका जो फाइनल सिलेक्शन है वो काउंट होगा। सोलह सौ में जितने आप अच्छे मार्क्स लोगे उतना ही आपके लिए बेटर रहेगा। सोलह सौ में हंड्रेड मार्क्स का आपका रहता है पर्सनालिटी टेस्ट और इंटरव्यू, पर्सनालिटी टेस्ट और इंटरव्यू आपका रहता है। चलिए अब आगे बात करते हैं कोर्स की तरफ। तो जैसे कि मैंने पहले भी बताया कि ABHIPEDIA आपके लिए लेके आया है एक Combined State civil services का exam, combined state civil services का एग्जाम। अगर आप स्टेट पीसीएस के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो ये कोर्स आपको डेफिनेटली हेल्प करने वाला है, क्योंकि ABHIMANU IAS पिछले बाईस सालों से यहाँ पर फिफ्टीन हंड्रेड से ज्यादा सिलेक्शंस दे चुका है and in the state civil services हमने टॉप रैंकर्स भी प्रोड्यूस किए हैं। तो ये जो combined state civil services exam का प्रिपरेशन कोर्स है ये आपको डेफिनेटली हेल्प करेगा आपके अपकमिंग एग्जाम के लिए, जिसके लिए आप प्रिपेयर कर रहे हैं, जिसके लिए आप प्रिपरेशन कर रहे हैं। तो इस कोर्स के लिए आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए लिंक पे क्लिक करना है, वहां पे जाके आप अपना डेमो मॉड्यूल भी अटेंड कर सकते हैं, डेमो क्लासेस भी लगा सकते हैं। छह महीने का कोर्स का ड्यूरेशन रहेगा, छह महीने का कोर्स का ड्यूरेशन रहेगा। छह महीने में आपको पूरा का पूरा सिलेबस कंप्लीट करवा दिया जाएगा प्रीलिम्स प्लस मेंस के लिए, ठीक है। प्री कम मेंस का कोर्स है, सी सेट और जीएस दोनों आपको छह महीने में कवर करवा दिया जाएगा। और इस कोर्स के लिए हमारा एक डेमो मॉड्यूल कोर्स हमने स्टार्ट किया हुआ है, module course as a demo हम आपको दे रहे हैं, that is our history course, ठीक है। एक मॉडर्न हिस्ट्री का डेमो कोर्स हमने आपके लिए लॉन्च किया हुआ है, जिसके लिए लिंक नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वहां जाइए, कोर्स को अटेंड कीजिए, नॉलेज गेन कीजिए और हमारे कोर्सेज को रिव्यू कीजिए, क्योंकि ABHIPEDIA यहाँ पर आपकी सिलेक्शन के टुवर्ड्स अपना योगदान दे रहा है। आपकी सिलेक्शन ही हमारा सक्सेस है, आपकी सिलेक्शन ही हमारा सक्सेस है। तो आप भी ABHIPEDIA का अभिमन्यु के टॉपर लीग्स को ज्वाइन कीजिए। आप भी आने वाले समय में आईएएस, आईपीएस या फिर STATE CIVIL SERVICES को ज्वाइन कीजिए, क्योंकि आपकी प्रिपरेशन अगर आप अच्छे लेवल पे कर रहे हो, सही प्रेप प्रिपरेशन अगर आप कर रहे हो तो सफलता आपको अवश्य ही मिलेगी। तो join our demo course today, आज ही डेमो ज्वाइन कीजिए and check out our courses. The link is in the description, link जो है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो it's all for today, thank you so much.